तो यह होंडा साइन स्पी यह फिर साइन कर सकते हो इसमें क्या प्रॉबलम भार है मैं आपको पहले दिखाया था हमने चाब यह उनको नौर्ण वाली और यह पूरा कोई भी साउंड नहीं है और पूरा बैटरी डाउन अब इसका पासिंग भी ऑन करते हैं तो भी पूरा डा कि इसके में क्या प्रॉबलम है और कितना खर्चा इसमें आ सकता है तो फर्स दोबलम क्या कर रहे हैं जब भी ऐसा प्रॉबलम आए पहले आपको चेकर ना मुड़ा बैटरी तो हम इसको अभी कॉप करते हैं और इसका हम सीट ऑपन कर लिया है पर इसका सीट और लिख बैटरी का यह सुए मैं यह हर काले काड़ी के लिए बोल लो चाहिए आपका पास कोई सही वाई को प्रॉसस सेम रहने बाला आपको ढूंड़ना की बैटरी ब्रॉक्स आप मतलब काहां पर है तो प्रॉसस तरीका सेम होने वाला है तो इसमें रहता है 10 नमर का बोल्ट और इसमें प्रॉपंड कर लीजए तो आपको स्टार टैप का स्कूर्ट आपर इसका रिकवर्मन्न है और आंपे ब्रॉसक्रूपन कर लेजए कर लिया है जी निकल गए अब इसमें देखते हैं कोई डेमेज बेगरा हाँ जो कोई डेमेज बेगरा नहीं है अब सीधा हम इसका वोल्टेज चेक करेंगे इसका रिले है और यह वाला बैट्टरी तो हम अगर आपके बास माल्टिमेटर नहीं है तो भी हम तरीका बताएंगे तो पहले जो तरीका होता है माल्टिमेटर को 20 वोल्ट पर सेट केजिए और इसका अब चेक करना पड़ेगा कि इसमें कितना वोल्टेज आ रहा है और स्ट 12.4 वोल्ट तो फिर बैक्टरी ठीक है अचे एक वर एक काम करते हैं इसको चला का देखते हैं अब इसके बाद हम इसका बोल्ड जेक करते हैं अब इसका चावी ओन होने के बाद ही नाइन वोल्ड आ गया है मतलब इसमें के यह बार्र वोल्ड दिखे रहने यह फेक तो नहीं उठाएगा तो हम एक काम करेंगे इसका अब इसको प्रफेट प्लागिन कर दिया है अब हम इसको चावी ओन करते है आठ वोल्ड हो गया है अब हम बाइक को स्टार्ट करके देखेंगे कि वोल्टेज ड्रॉ हो रहा है कि सही हो रहा है है हम इसको रख रहे हैं है अब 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 अपने जब सेल्फ मारा रहा है देखो कि हालत हो रहा है अब सेल्प नहीं दे रहे है अब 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 है अब हमने स्टार्ट किया है वाई को तो अभी चेक करते हैं कि इतना बोल्टे जा रहा है अब हम इसको रेब करके देखते हैं इसमें तेरा चौदा बोल्ट आना चाहिए इतना तक तो आना है चाहिए अब हम चेक करेंगे रेगूलर रेक्टिफार में भी हंटबस निस वे और चले चेक करतें तो रेगूलर रेक्टिफार चिक करने के लिए तो इसको पहले फील करो हाथ से देखो मतलब बाइक क्या आओ पांच दस मिट पंद्रा मिनित अब उसके बाद इसको हाथ रखके देखो अगर यह गरम हो रहा है तो मतलब और प्रॉलिम भी सेम आ रहा है तो मतलब इसका यह वाला फूक गया आपका रेक्टिफार को चेंज करना वड़ेगा और इसके समय यह थालका सा गरम भी है और यह भोल्टेज भी सो नहीं मतलब इसमें चार्जिंग बैट्री को नहीं दे रहा है तो बट हेड़ लाइट बागर सबकुछ जाड़ रहा है अब दो तिन साइन होते हैं यह खराब होने का बोबें आपको बताऊंगा अब यह जो कॉपलर है इसमें यह रेक्टिफार खराब है यह खराब है क्योंकि यह चार्जिंग नहीं दे रहा है तो आपको सेम पार्ट यह खराब है क्योंकि यह चार्जिंग नहीं दे रहा है और यह अपका हीट भी थोड़ा सा हो रहा है यह मैंने जस्ट न्या रिग्लर डेक्टिफार रहा है इसका प्राइस लिए है लेक 968 रुपीज मैंने जस्ट यहां पर प्लाग इन किया है पूरा वाला मतलब है बट करें रहा है अब यह प्राब्लम सम्ली बोल यह उला बैंसब्स अले चैंग रहती इसपुम स्ली फड्व सॉलम नहीं खुशिए तो नश्राइन जस्राइए देकात आञे है तो अब कर बताओ आउном मतलब फाइंड गरना बहुत ही मुस्किल है बत हमने आप दिक्कत बता है ने रगलोड लेक्टिवार लाया लगया दे नेगटिव दिया फिर भी गरम हो रहा है और वोल्टेज में आपको चिक कर आँँ पे बैस्ट्री नहीं तो बैस्ट्री गवोल्टेज भी दिखा रहा है देखो नाइन पॉइंट वोल्ट टू थी वोल्ट तब भी शाबी कौन गढ़ते हैं कि वोल्टेज बढ़ गया बट अभी प्रॉब्लम क्या है प्रेटर आपको बोलता हूं इसका मीटर में प्रॉब्लम में मीटर का कपलर हमने चलो जैसे था देखो यह बड़ा मीटर का प्रॉब् प्रॉब्लम आपको देखना बहुत जादे इंपॉर्टेन है मैं आपको चलो गड़ा हुआ था जैसे में रेप करूंगा ना तो यह कम हो जागा हुआ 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 मैंने कितना और भी देव किया इसको बट फिर भी यह दस ग्यारा से उपर जाही नहीं रहा अब मैंना छुके देखू जी यह गरम हो रहा है अब मैं आपको एक मैदी देखा तो यहाला मीटर चालो है मीटर का हम जो कॉप्लर है इसको निकाल देते हैं प्रबर्द देश्क अब चलो वोल्टेज में आपको चिप्करवाता है आपके सामने वोल्टेज 14 बाइंट हुआ यह से मैं आपको रेव करता हूं यह से मैं पूरेव कर रहा हूं देखो अब थोड़ी से रेव करने ने से इसमें बड़ रहा है 14.3 11.2 और मुझे इससे प्रॉब्लेम क्या बता है भाई की है मुझे लग रहा है भाई इसका प्रॉब्लेम यह वाला प्रॉब्लेम नहीं था अले गॉल्र के बर सहिए था अमंने यह प्रॉब्लेम पहली बार देखा कि की है अगर बेटरी दॉप करेगा नहीं कोई प्राब्लेम इसका प्रॉबलेम पाइंट कर लिए हमने इसका मीटर का जो आयसी होता है मुझे लग रहा है कि मीटर चलेगा मिटर का इसी खराब होने और बड़ेगा ही नहीं तो मुझे आज तो रात होगा तो मुझे आज वीड़ाट मीटर ही चलाना पड़ेगा और इसको मैं मुझे लगए पूरणा वाला जो यह वाला प्रणा वाला था वही में लगा के चलाऊंगा अब देखते हैं अगर दो एक घंड चलाने का बाद मिटर का ही प्रॉब्लम है निया जो रिवाट डेक्टि भाए रहे इसको इसका प्राइस मुझे बड़ा 9 68 रूपीस मैं आपको प्रिंट देखाऊं नाइन शीक्स्ट एड रूपीस यह पर लिखा है तो मुझे लग रहा कि यह वाला मेरा वेस्ट हो गया बद चला पर है तो अगर प्रॉब्लम स्टील हो रहा है तो आप में भी स्वाट रगड़ा तो आसको में फैकिंग करता हूं मिलते हैं नेक कल वाले वीडियो में तो अब यह बाए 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 जैंद बंद मात्रम पार नवाते की जैए बाए बाए तो आप